हाय गाइस, क्विक अपडेट। तो जैसे कि आप लोग देख सकते हैं ये है BTC का चार्ट और पिछले दो तीन दिन से काफ़ी अच्छा BTC यहाँ पर रन करता हुआ नज़र आ रहा है। पिछली बार जब हम लोगों ने अपडेट दिया था कि हम लोग शायद आ, क्या कहते हैं जो सपोर्ट लेवल बेसिकली हम लोगों ने बताए थे कि वो थे तकरीबन ये वाले और जो कि था फिफ्टी थ्री एट हंड्रेड और फिफ्टी थ्री फाइव हंड्रेड के बीच में, वो ऑलमोस्ट इसने होल्ड किया है क्योंकि इसके नीचे क्लोजिंग नहीं दी। एक विक गई थी नीचे की तरफ जो कि फिफ्टी टू फाइव हंड्रेड तक गई, वहाँ से बाउंस लिया और फिर उसके बाद में हम लोग एक बढ़िया राइज यहाँ पर फ़िलहाल के लिए देखते हुए नज़र आ रहे हैं और दिखता हुआ नज़र आ रहा है। और अभी कल हम लोगों ने फिफ्टी एट थाउजेंड को टेस्ट किया और वहाँ से रिजेक्शन मिला। रिजेक्शन यहाँ से क्यों मिला है? ये एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस जोन था क्योंकि पहले हम लोग इसको सपोर्ट की तरह लेकर के चल रहे थे, यहाँ पर सपोर्ट, यहाँ पर सपोर्ट, तो हम लोग सपोर्ट रेजिस्टेंस इस फिफ्टी एट थाउजेंड वाले एरिया को काफ़ी बार हम लोगों ने इसको फेस किया। तो अब अब अगर हम लोग यहाँ से ऊपर जाएंगे तो नेक्स्ट जो रेजिस्टेंस रहेगा, मेजर रेजिस्टेंस जो रहेगा, जो मुझे लगता है कि वो है तकरीबन सिक्सटी थाउजेंड वाला, आ, क्योंकि साइकोलॉजिकल बैरियर भी है और वैसे इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस भी है, क्योंकि इसी जोन से हम लोगों ने पिछली बार इसको एज अ रेजिस्टेंस भी देखा था, है ना। तो यहाँ पर फिफ्टी एट और सिक्सटी एट ये काफ़ी इंपॉर्टेंट जोन रहेगा। ऊपर जाएंगे तो फिर उसके बाद बात की बात बाद में करेंगे। तो अभी फ़िलहाल यहाँ पर आप देखेंगे BTC फिर से रिजेक्शन के बाद में एक हार्ड रिजेक्शन जैसा कैंडल आया था, लेकिन हम लोगों ने अभी उसको होल्ड कर लिया, एक तरह से एब्जॉर्ब कर लिया उस वाले सेलिंग प्रेशर को, और अभी यहाँ पर अच्छा जाते हुए नजर आ रहा है। हो सकता है कि हम लोग यहाँ पर एक इन्वर्टेड हेड एंड शोल्डर या फिर कप एंड हैंडल जैसा पैटर्न जो है वो देते हुए नजर आए और जल्दी ही हम लोगों को एक अच्छा यहाँ पर पेनेंट या फ्लैग जैसा पैटर्न यहाँ पर बनता हुआ नजर आया ना। तो यहाँ पे इनमें से कोई भी एक बुलिश पैटर्न अगर बनता है तो पॉसिबिलिटी कि हम लोग ऊपर यहाँ पर एक अच्छा राइज देखें, और जो मैंने बताया सिक्सटी थाउजेंड वाले लेवल्स को हम लोग टेस्ट करते हुए नजर आए। ऐसी डोमिनेंस को अगर देखें तो डोमिनेंस यहाँ पर BTC प्राइस के साथ में चल रहा है, जो कि अच्छी बात है ऑल्ट्स के लिए भी और इसके लिए भी, क्योंकि पीछे हम लोगों ने काफ़ी गिरावट देखी थी इसके अंदर, और गिरावट होने के बाद में काफ़ी हम लोगों ने इसको जो पिछली बार सपोर्ट बताया था fifty six point seven, fifty six point eight, वहीं से ही यहाँ पर इसने बाउंस लिया और अच्छा बाउंस लेकर के फिलहाल के लिए फिफ्टी सेवन के ऊपर जो है यहाँ पर हम लोग होल्ड करने की कोशिश कर रहे हैं। अच्छा नज़र आ रहा है। अगर ये नीचे जाएगा तो ऑल्ट्स को ही फ़ायदा होगा, और बस दुआ कीजिए कि ऑल्ट्स थोड़े बहुत यहाँ से राइज करें। इथीरियम की यहाँ पर बात करते हैं, इथीरियम भी अच्छा नज़र आ रहा है। इथीरियम भी खुद अगर आप देखेंगे तो एक कप एंड हैंडल जैसा पैटर्न देखने के लिए मिल रहा है। इन्वर्टेड हेड एंड शोल्डर कह सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा अभी वो थोड़ा सा स्लांटेड है, तो इस वजह से उतना उतना आप इसको कह सकते हैं कि उतना इम्पैक्ट नहीं होगा जितना कप एंड हैंडल वाला इम्पैक्ट होगा। बाकी जैसे मैंने बताया डोमिनेंस अगर यहाँ पर थोड़ा सा रुकती है या थोड़ा सा नीचे आती है तो इथीरियम को डायरेक्टली यहाँ पर फ़ायदा होगा। इथीरियम को हम लोग एक राइज देखते लेते हुए जो है देखेंगे, और हो सकता है कि ट्रेंड लाइन रेजिस्टेंस जो कि ट्वेंटी फाइव हंड्रेड के आसपास में है उसको टेस्ट करते हुए हम लोग नज़र आएंगे। और तैयार रहिए, मतलब मुझे लग रहा है कि एक ऐसा राइज वाइज हम लोगों को देखने के लिए मिल सकता है। बाकी इसके अलावा हम लोग बाकी और क्या कहते हैं कॉइन्स को देखें, जैसे एम एल यहाँ पर अभी भी अच्छा नज़र आ रहा है। अगर आप बाय करना चाहते हैं बाय कर सकते हैं। बढ़िया यहाँ पर जो है नज़र आ रहा है। अगर आपको बाय करना है तो यहाँ पर एक, अगर पहले से बाय किया हुआ है तो अच्छी बात है, और अगर नहीं बाय किया हुआ है तो ये एक एंट्री जोन जो है नया हो सकता है। हो सकता है एक बार रिक्लेम के लिए हम लोग वापस नीचे की तरफ आए तो ये एक इम्पॉर्टेंट सपोर्ट जोन की तरह काम करेगा। 10 सेंट से लेकर के ग्यारह साढ़े ग्यारह सेंट के बीच में यहीं से कहीं से हम लोग रिकवरी में भी रिकवरी हम लोग देखते हुए नजर आए। ऐसे ही अगर और दूसरे जो हम लोगों ने पहले भी बात करी थी, मेकर के बारे में बात करी थी कि रिस्क अगर लेंगे तो रिस्क लिया जिसने भी, यहाँ पर अच्छा राइज देखने के लिए मिला। अभी फोर आर ट्वेंटी वन ये में यहाँ पर टेस्ट करता हुआ नज़र आ रहा है। अवेल की अगर बात करें तो अवेल भी यहाँ पर बढ़िया राइज देखने के लिए मिला है। इसके अंदर स्लोली स्लोली यहाँ पर ऊपर गया और अच्छा यहाँ पर होल्ड करने की कोशिश कर रहा है। ऑन्डो यहाँ पर एक फाइनली काफ़ी टाइम बाद थोड़ा सा वॉल्यूम आता हुआ नज़र आया ऑन्डो के ऊपर और रिकवरी करता हुआ नज़र आया। एक्सपेक्ट करेंगे कि यहाँ से ही फ्लैग पेनेंट जैसा पैटर्न बना करके वापस ऊपर 65 सेंट वाले जो रेजिस्टेंस है उनको ब्रेक करे, उन तक जाए और six sixty five, sixty eight, seventies वाले लेवल तक जाता हुआ ये नज़र आए। आर्कम की बात करें तो आर्कम भी यहाँ पर बढ़िया कल परफॉर्म करता हुआ नजर आया। सिमिलर पैटर्न यहाँ पर अभी नज़र आ रहा है, मे बी फ्लैग पेनेंट जो भी यहाँ पर बने और फिर उसके बाद में हम लोग आप लोगों के साथ में शेयर करेंगे। हो सकता है इन्वर्टेड हेड एंड शोल्डर भी यहाँ पर इसके अंदर बनता हुआ नजर आया। अगर आप एंट्री लेना चाहते हैं, एंट्री प्लान कीजिए इस वाले लेवल के आसपास से, लगभग एक डॉलर के आसपास से। टाओ यहाँ पर बढ़िया पेनेंट फ्लैग बना रहा है। अगर पहले भी मैंने कई बार यही कहा है कि हमेशा टाओ बहुत अच्छा रिकवरी करता है, अच्छा राइज करता है और वही यहाँ पर हमें फिर से देखने के लिए मिला है। 220 से रिकवर करके लगभग 280 तक ये जाता हुआ नज़र आया और बढ़िया बेसिकली ये नज़र आया। आप देख सकते हैं twenty seven thirty percent recent days में इसने जो है राइज करता हुआ नज़र आया। और अगर आप बाय करना चाहते हैं, आपकी एंट्री इसी रेंज के आसपास से 267, 270 और इसी रेंज के आसपास से आपकी एंट्री इसके अंदर प्लान कर सकते हैं। टाइको यहाँ पर ठीक ठाक नज़र आ रहा है, अभी भी अच्छा नज़र आ रहा है। अगर आप इसके अंदर भी बाइंग करना चाहते हैं तो यहाँ पर 1.4 एक बढ़िया एंट्री यहाँ पर हो सकती है, 1.4, 1.37 है ना। नज़र रखिए इसके ऊपर। A T H, A T H भी मुझे लगता है कि एक अच्छे राइज देगा क्योंकि अभी जस्ट स्टार्ट हुए हैं सारे के सारे, अभी कुछ आ, मतलब वो नहीं है, ज़्यादा इम्पैक्ट नहीं है और इसके ऊपर आप नज़र रख सकते हैं, है ना। तो ये कुछ एक कॉइन्स जिनके ऊपर आप नज़र रख सकते हैं। बाकी इसके अलावा एक आ, क्या कहते हैं लिस्टा विस्टा, जैसे लिस्टा अगर आप बाय करना चाहते हैं ये भी अच्छा नज़र आ रहा है, एकदम रेजिस्टेंस के ऊपर है। अगर ब्रेक करेगा तो पॉसिबल हमें 36 और लगभग थर्टी एट वाले लेवल्स के आसपास में जाता हुआ नज़र आएगा। स्कैल्प के लिए अगर आप लेना चाहते हैं ज़ीरो, मैं बार बार इसके बारे में भी कहता हूँ कि जब भी मार्केट ठीक होती है बढ़िया स्पीड से रिकवरी करता है और वही यहाँ पर देखने के लिए मिला। डाइवर्जन बनाया और रिकवरी किया। डाइवर्जन वही प्रॉब्लम हो रही थी कि डाइवर्जन के कंफर्म नहीं होते कि जाएंगे भी कि नहीं जाएंगे, क्योंकि मार्केट कंडीशंस बहुत बुरी हो गई थी सडनली और फिर अभी आप देख सकते हैं कि वापस रिकवरीज, तो यहाँ पर हम लोग मे बी टेस्ट करते हुए नजर आए 3.8 और 3.9 के आसपास में, है ना। तो नज़र रखिए जी के कल बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहा था, ट्रेंड लाइन रेजिस्टेंस के आसपास तक गया 11.5, वहाँ से रिजेक्शन अभी फिलहाल के लिए मिला है। यहाँ पर हो सकता है हम लोगों को इसके अंदर भी एक इन्वर्टेड हेड एंड शोल्डर जैसा पैटर्न मिले, टेस्ट करने के लिए आए लगभग 10.5 10.6 वाले लेवल्स को, तो वहाँ पर आप प्लान कर सकते हैं एंट्री। और आईओ यहाँ पर कल काफ़ी अच्छा परफॉर्म करा, अभी भी अच्छा नज़र आ रहा है। यहाँ पर मुझे लगता है कि अगर आप लोग लेना चाहते हैं करंट प्राइस पर लेकर के, और टारगेट इसका रहेगा 1.8 से लेकर के 1.9 और 2 डॉलर तक का भी, है ना, इसमें भी अच्छा नज़र आ रहा है। नॉट और टॉन दोनों अच्छे नज़र आ रहे हैं, रिकवरी करते हुए नज़र आ रहे हैं। सिमिलर पैटर्न फ्लैग पैटर्न जैसा मे भी इसके अंदर देखने के लिए मिले। टॉन ज़्यादा बेटर नज़र आ रहा है फ़िलहाल के लिए, है ना, यहाँ पर, क्योंकि आपको थोड़ा सा क्या कहते हैं ये वी यू वाला पैटर्न देखने के लिए मिलेगा जो कि ठीक ठाक नज़र आ रहा था, है ना। और ऐसे ही एक और कॉइन जो कि मैं थोड़ा सा नज़र रख रहा था, काफ़ी हाइप भी है मार्केट के अंदर, जिसका नाम है नेरो ईथ, जिसको रिसेंटली Binance ने भी लिस्ट किया अपने चैनल के ऊपर, अपने EXCHANGE के ऊपर, है ना। अगर इसका नेरो, अगर आप इसका क्या कहते हैं, अगर इसको फॉलो कर रहे हैं तो यहाँ पर पैटर्न काफ़ी अच्छा नज़र आ रहा है। यहाँ पर इन्वर्टेड हेड एंड शोल्डर जैसा पैटर्न है। अगर आप इसकी एंट्री प्लान करते हैं तो टारगेट्स काफ़ी अच्छे यहाँ पर मिल सकते हैं। अगर ये रिक्लेम के लिए यहाँ पर आता है, मैं एंट्री बता देता हूँ आपको, अगर ये रिक्लेम के लिए लगभग लगभग अगर हाँ ये वाला लेवल 1.7 1.8 के बीच में अगर आता है, है ना, 17 18 के बीच में अगर आता है, तो आप यहाँ पर इसके अंदर एंट्री प्लान कर सकते हैं। और आपका टारगेट, मतलब अगर कोई रिस्क नहीं लेना चाहता, करंट पे भी एंट्री ले सकते हैं और टारगेट्स आपके लगभग जाएंगे ये वाले, आ, ये वाले जा सकते हैं, बिल्कुल जा सकते हैं। थोड़ा सा हम लोग इसको अंडर रिस्क कर देते हैं, है ना, थोड़ा सा ज़्यादा पंगा नहीं लेते। तो टारगेट यहाँ पर आपके 25 तक यहाँ पर जाते हुए नज़र आ सकते हैं, है ना। तो होल्ड कीजिए, मे भी कुछ अच्छा यहाँ पर आए, क्योंकि वॉल्यूम आता हुआ यहाँ पर फिलहाल के लिए इसके अंदर नज़र आया, है ना। आज के लिए इतना ही, thank you, take care, good bye, peace और जय हिंद मेरे भाइयों।